नमस्कार मित्रों, मैं हूं Dr.Mayank Dave. आज का विषय बहुत ही रुचिकर और विज्ञान से जुड़ा हुआ है। जैसे सूर्य है, सूर्य की किरणें हैं, अल्ट्रावायलेट रेज है, इंफ्रारेड रेज है, कॉस्मिक रेज है, सोलर विंड है और पृथ्वी का चुंबकीय बल है, पृथ्वी की दिशाएं हैं, हवाओं की दिशाएं हैं। यह सब हम इनसे किस तरह से जुड़ें कि हमारे शरीर को यह फायदा पहुंचाए, यही है वास्तुशास्त्र। कितना गहरा शास्त्र है ये। इन सब को मिलाकर एक विज्ञान बनाया गया जिसका नाम दिया गया वास्तुशास्त्र, अर्थात प्रकृति के नियमों के अनुरूप निर्माण करना, जिससे आप प्रकृति की जो शक्तियां हैं वो आपके निर्माण में, आपके विकास में सहायक बन सके। यही वास्तु है। अब हम इसमें स्टेप बाय स्टेप चलेंगे और बताएंगे वास्तव में ऐसा है या नहीं। चलो, सबसे पहले हम सुबह उठे, सूर्य उदय हुआ पूर्व दिशा में। वास्तु कहता है मकान के अंदर अगर आपने पूजा घर बनवाया है तो इसे बनाओ नॉर्थ ईस्ट दिशा में, मतलब ईशान कोण में, मतलब उत्तर पूर्व दिशा में। उत्तर पूर्व दिशा में आप पूर्वानुमुख होकर बैठे, मतलब आपका मुंह पूर्व दिशा की ओर, और आप कर रहे हैं भगवान का पूजा पाठ, और सूर्य की किरणें आ रही है आपके शरीर पर, क्योंकि सूर्य पूर्व दिशा से उदय हो चुका है। सुबह की यह सूर्य की किरणें, जिसमें अल्ट्रावायलेट रेज बहुत कम है, क्योंकि ज़्यादा अल्ट्रावायलेट रेज शरीर के लिए घातक हैं। अब सुबह सुबह जब आप भगवान की पूजा कर रहे हैं तो एक सही मात्रा में अल्ट्रावायलेट रेज आपके पास आ रही हैं और आपके शरीर में क्या कर रही हैं, विटामिन डी का निर्माण कर रही हैं। इसी के साथ में कुछ और बीमारियां हैं जिनके लिए भी ये फायदेमंद है, जैसे इंसोम्निया, नींद नहीं आने की बीमारी, जैसे प्रीमेंस्ट्रुअल पीरियड सिंड्रोम, मतलब लेडीज़ में होने वाली प्रॉब्लम, कुछ सीजनल सिंड्रोम, मतलब मौसमानुसार कुछ जो रोग हो जाते हैं, उन सब से ये बचाने वाला है और यह साबित हो चुका है। मतलब आपने केवल एक काम किया, वास्तु के अनुसार चले, घर के पूर्व दिशा में मंदिर बनवा दिया, छोटा पूजा घर, और सुबह जाके पूजा की और आपने प्रकृति से जुड़ गए और प्रकृति से फायदा लिया और यह साबित हो गया। अब बात करते हैं, सूर्य पूर्व दिशा से उदय हो गए, अब सूर्य जाएंगे दिन भर पश्चिम दिशा की ओर। कैसे जाएंगे? पूर्व से पश्चिम एकदम जब जाएंगे तो दक्षिण से होते हुए जाएंगे। उत्तरी गोलार्ध की बात करेंगे हम। नॉर्थन हेमिस्फीयर में जब सूर्य पूर्व से पश्चिम दिशा में जाते हैं तो नॉर्थन हेमिस्फीयर में दक्षिण से होते हुए जाते हैं। तो सूर्य जब पूर्व से पश्चिम की तरफ जाएंगे दक्षिण से होते हुए, तो दक्षिण दिशा गर्म होगी। इसीलिए हम कहते हैं कि जो साउथ ईस्ट है वो है अग्निकोण। वास्तु के अंदर कहा जाता है कि मकान का जो साउथ ईस्ट होता है वो अग्निकोण होता है और अग्निकोण में हमें बनानी चाहिए किचन। तो अब 10 से 12 बजे के बीच में सूर्य ईस्ट से निकलकर आ चुके हैं साउथ की तरफ, साउथ ईस्ट में, और आप किचन में कर रही हैं काम और आपको चाहिए प्रकाश और सूर्य देवता हैं आप पे मेहरबान, तो आपको मिल रहा है पूरी रोशनी। और रोशनी किचन के अंदर रोशनी बहुत महत्वपूर्ण है, यह कोई गृहिणी आपको ज़रूर बता सकती है। अब हम बात करेंगे कि आपने देखा कि किस तरह से आपने सूर्य देवता का फ़ायदा लिया खाना बनाने में और अपने स्वास्थ्य में। अब हम बात करते हैं कि अब आप रेस्ट करेंगे, आराम करेंगे, साउथ वेस्ट में होना चाहिए आपका शयन कक्ष, इसके बारे में भी बताएंगे। अब घर के अंदर आनी चाहिए हवा, प्रकाश आ रहा है, अब हवा भी तो चाहिए। तो वास्तु में कहा जाता है कि मकान में खिड़कियां होनी चाहिए पश्चिम दिशा में, नॉर्थ वेस्ट को माना जाता है वायव्य कोण। तो कहते हैं कि खिड़कियां कहाँ होनी चाहिए, पश्चिम में या वायव्य कोण नॉर्थ वेस्ट में। अब चलो हम पता करते हैं हवाएं कैसे चलती है भारत में। तो भारत में हवाएं पश्चिम से पूर्व की तरफ ही चलती हैं, मतलब पश्चिम से पूर्व की तरफ चलती हैं भारत में हवाएं, मैक्रो लेवल पर, माइक्रो लेवल की बात नहीं हो रही। मैक्रो लेवल मतलब एक वृहत पैमाने पर 80% जो हवाएं भारत में चलती हैं वो पश्चिम से पूर्व की तरफ चलती हैं। अगर आपने मकान में पश्चिम दिशा में खिड़कियां बनवाई है या नॉर्थ वेस्ट जिसको वायव्य कोण माना जाता है वहाँ पे खिड़कियां बनवाई है, तो घर में आएगी अच्छी हवा, ताजी हवा। अब देखिए हवा आ रही है। अब हमने कहा कि साउथ में खिड़की मत बनाओ, नॉर्थ में बनाओ। साउथ में क्यों नहीं बनाओ? क्योंकि साउथ दिशा दिन भर गर्म रहती है, सबसे ज़्यादा गर्म होने वाली दिशा है। वहां अगर खिड़की बनाई तो घर में आएगी गर्म हवा, तो इसके लिए यह उपयुक्त नहीं होगा। इसी वजह से कहते हैं कि नॉर्थ वेस्ट में आप बनाओ खिड़कियां। अब बात आती है सोने की। तो वास्तु में कहा जाता है कि जब आप सोते हैं तो आपका जो सर है वो साउथ दिशा में या दक्षिण में होना चाहिए। यहाँ पे बहुत बड़ा विज्ञान जुड़ा हुआ है, इसको जरा डिटेल में समझेंगे। पहले तीन चीजें समझो आप। सूर्य से केवल प्रकाश नहीं मिलता, सूर्य से सोलर विंड भी हमारी पृथ्वी पर आती है। ये सोलर विंड क्या है कि सूर्य से कुछ आवेशित कण, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन अनवरत रूप से पृथ्वी पर आते हैं जो हमारे लिए फायदेमंद नहीं होते। तो सोलर विंड आ रही है सूर्य से। इसी तरह कॉस्मिक रेज भी आती है अंतरिक्ष से पृथ्वी के ऊपर। ये कॉस्मिक रेज क्या है? कुछ आवेशित प्रोटॉन है, ये भी अनवरत रूप से पृथ्वी पर आते रहते हैं। तो सोलर विंड आ रही है, कॉस्मिक रेज आ रही है। अब हमें इनसे कौन बचाएगा? तो हमें इनसे बचाता है पृथ्वी का चुंबकीय बल। पृथ्वी का जो चुंबकीय बल है वो इन हमारे ऊपर एक रक्षा कवच बना देता है और हमें इन दोनों से बचाता है।
और ये चुंबकीय बल पृथ्वी पर किस तरह से है, इसको समझिए। पृथ्वी पर दो ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, समझ में आ गई बात आपके। लेकिन पृथ्वी का जो उत्तरी ध्रुव है वहां पर चुंबकीय दक्षिण है, मतलब वो चुंबक की दृष्टि, चुंबक की दृष्टिकोण से देखें पृथ्वी को तो पृथ्वी का चुंबकीय दक्षिण है और जो साउथ है वो चुंबकीय उत्तर है। ये उल्टा है, इसको आपको समझना पड़ेगा। जो भौगोलिक उत्तर है वो चुंबकीय दक्षिण है, जो भौगोलिक दक्षिण है वो चुंबकीय उत्तर है, और उत्तर से दक्षिण चुंबकीय बल उत्तर से दक्षिण की तरफ होता है। अब आपके समझ में आ गई। अब आप एक पर्टिकुलर दिशा में सो रहे हैं, ओके, साउथ से लेकर नॉर्थ की तरफ सो रहे हैं। साउथ में आपका हेड है, नॉर्थ में आपकी लेग है। अब हम देखते हैं दो चीज़ें आपको परेशान कर सकती हैं, कॉस्मिक रेज और सोलर वाइंड। तो जब हम स्टडी करते हैं और यह स्टडी जब हम करते हैं तो पाते हैं कि सबसे ज़्यादा जो चुंबकीय मजबूत बल लगेगा या जो सबसे ज़्यादा रक्षा कवच मजबूत बनेगा वो तभी बनेगा जब आपका हेड साउथ में हो और लेग्स नॉर्थ में हो। आप उस चुंबकीय बल के पैरेलल हो, न कि परपेंडिकुलर हो, और यह साबित हो चुका है। इसमें अंतर बहुत कम है क्योंकि आप बहुत छोटे हो और ये चुंबकीय बल भी बहुत छोटा है, बहुत ही मतलब कि क्षणिक है, लेकिन यह कुछ न कुछ इफेक्ट तो डालेगा ही अगर आप जीवन पर्यंत सोएंगे। अब यह चुंबकीय बल बहुत छोटा है, हमें तो महसूस ही नहीं होता, तो क्या यह है ही नहीं? चलो कुछ और बातें जानते हैं। कुछ पक्षी जैसे कि कबूतर और कुछ दूसरे पक्षी भी जो प्रवासी पक्षी कहलाते हैं, वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि जब वो एक दिशा से दूसरी दिशा में जाते हैं या अपना ठोर पाने के लिए वो इस चुंबकीय बल का उपयोग करते हैं। अच्छी बात है। अब एक छोटा सा बैक्टीरिया, बहुत ही छोटा बैक्टीरिया जिसे बोलते हैं मैग्नेटोस्टेटिक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया मतलब ही छोटा है, यह एक दिशा से दूसरी जगह जाने के लिए, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब जाते हैं तो पृथ्वी के चुंबकीय बल की वजह से ही जाते हैं। बड़े आश्चर्य की बात है कि इतना छोटा बैक्टीरिया भी पृथ्वी के चुंबकीय बल का उपयोग ले रहा है। अब तीसरी बात, कनाडा के कुछ वैज्ञानिक, उन्होंने गोगों पर कुछ प्रयोग किए और उन्होंने ये देखा कि गोगों को अगर एक चुंबकीय बल में रखकर दर्द निवारक दवा दी जाए तो उनके नतीजे ज़्यादा अच्छे आते हैं, उस दवाई का ज़्यादा पॉजिटिव इफेक्ट होता है। तो इस तरह से हमने देखा कि छोटे-छोटे जानवर वो चुंबकीय बल का, पृथ्वी के चुंबकीय बल का उपयोग कर रहे हैं, तो फिर हम क्यों नहीं करें, हमें भी करना चाहिए। तो हमारे वैज्ञानिकों ने भी, जो वास्तु वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये निकाला कि दक्षिण दिशा में सर रखो और नॉर्थ में लेग रखो। अब ये बात आपके समझ में आ गई, काफ़ी कुछ बातें क्लियर हो गई। अब हम बात करेंगे, कहा जाता है कि साउथ वेस्ट जो होना चाहिए वो उसकी जो दीवार की जो हाइट है वो लंबी होनी चाहिए, वो हाइट में होना चाहिए, और नॉर्थ वेस्ट की जो हाइट है वो छोटी होनी चाहिए। चलो इस तरह से मकान बनाया आपने, साउथ वेस्ट की दीवार बड़ी कर दी, नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ ईस्ट की दीवार छोटी कर दी। बरसात का पानी किस तरह से आएगा? साउथ वेस्ट में बड़ी दीवार है तो जब बरसात होगी तो मकान का पानी निकलेगा नॉर्थ ईस्ट की तरफ, सारा पानी नॉर्थ ईस्ट की तरफ आएगा, क्योंकि ढलान कहाँ होगी? नॉर्थ ईस्ट की तरफ। तो जब आपने पानी का टैंक कहाँ बनाया है? आपने वास्तु के अकॉर्डिंग पानी का टैंक बनाया है नॉर्थ ईस्ट में, क्योंकि वास्तु कहता है कि अगर पानी का टैंक बनाना है जमीन के अंदर तो नॉर्थ ईस्ट में बनाओ। और आपने मकान की हाइट ढलान किस तरफ दिया है? नॉर्थ ईस्ट की तरफ, क्योंकि साउथ वेस्ट आपने लंबा कर दिया है। तो बिना किसी समस्या के पानी बरसात में जो जो पानी होगा आप उसको संग्रहित कर पाएंगे, कलेक्ट कर पाएंगे। तो देखो जल संग्रहण भी हो रहा है। केवल एक वास्तु फॉलो कर रहे हो, आपको एनर्जी मिल रही है, शारीरिक स्वास्थ्य मिल रहा है, मानसिक स्वास्थ्य मिल रहा है, घर में प्रकाश आ रहा है, घर में हवा आ रही है और जल संग्रहण भी हो रहा है। तो कितना बड़ा विज्ञान है। अब आगे की बात करते हैं। यहां तक हमने समझा, अब हम आपको थोड़ा सा और डिटेल में ले जाते हैं, हल्का सा है, थोड़ा सा और डिटेल। वास्तु के अंदर कुछ लोगों को भ्रम है, वो भ्रम हम आपका मिटाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि हर आदमी के लिए एक जैसा ही मकान होता है, ऐसा नहीं होता। वास्तु वैज्ञानिकों ने या जब जो ये मयसर वगैरह पुराने शास्त्र जब लिखे गए तो इन्होंने लिखा कि हर आदमी का मकान अलग होना चाहिए। हर दिशा हर व्यक्ति के हिसाब से होती है, व्यक्ति के हिसाब से नहीं, उसके प्रोफेशन के हिसाब से होती है। मतलब अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपका मकान अलग होगा, अगर आप क्लिनिशियन हैं, डॉक्टर हैं तो आपका मकान अलग होना चाहिए, अगर आप प्रशासनिक अधिकारी हैं तो आपके मकान अलग होना चाहिए। अरे काफ़ी ज़्यादा डिटेल के बारे में बताया है और बहुत पहले बता दिया गया है कि हर किसी का मकान एक जैसा नहीं हो सकता। मिट्टी के बाद तक बताया गया है कि कौन सी मिट्टी किसके लिए उपयोगी है, शूद्र के लिए कौन सी मिट्टी होनी चाहिए, बिजनेसमैन के लिए कौन सी मिट्टी होनी चाहिए, ब्राह्मण के लिए कौन सी मिट्टी होनी चाहिए और बिजनेसमैन के लिए कैसी होनी चाहिए, सब कुछ बताया। मतलब केवल ये नहीं है, इसमें डिटेलिंग भी की गई है। मतलब कि आपके प्रोफेशन के हिसाब से आपका मकान होना चाहिए, आपका इंटीरियर भी आपके मकान के हिसाब से होना चाहिए। अगर कोई घर में पढ़ने वाला बच्चा है तो उसका कक्ष कैसे होना चाहिए वो भी बताया गया है। लेकिन इतना डिटेल में जाएंगे तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अब इसके अंदर वास्तु के अंदर पद विन्यास होते हैं। पद विन्यास जो होते हैं वो और इसको और ज़्यादा एक लेवल ऊपर ले जाने वाली बात है, उसके बारे में हम आज बात नहीं करेंगे। बस हमारी बात आज यहाँ तक ही रहेगी कि जिस वास्तुशास्त्र की रचना भगवान महादेव ने की हो या जो महादेव से जुड़ा हो, जिसकी शुरुआत महादेव से हुई हो, वो झूठा नहीं हो सकता। तो इसी उम्मीद के साथ में कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आप यहीं समाप्त करता हूं। एक आपसे अनुरोध है, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे हमें थोड़ा मोटिवेशन मिले और हम अच्छे से अच्छे वीडियो बना सकें। नमस्कार।